हेलो दोस्तों, एक नए वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि आप कैसे पता कर सकते हैं आपके aadhar card में mobile number लगा है या फिर नहीं। अगर लगा है तो कौन सा वाला है, आप कैसे पता कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं वीडियो को शुरू। फ्रेंड्स इसके लिए आपको अपना क्रोम ब्राउज़र या फिर गूगल कुछ भी ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है U I D A I, आपको ये चीज़ टाइप कर लेना है। इसके बाद आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामने पहली वेबसाइट आ जाएगी, तो आपको इस वाली वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। आपको कुछ टाइम वेट कर लेना है। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो Like share and channel को Subscribe कर लेना। इसके बाद फ्रेंड्स आप aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे, तो आपको थोड़ा सा नीचे चले आना है। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको aadhaar card सर्विस का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इसके नीचे आपको यहाँ पे वेरीफाई एंड aadhaar नंबर, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस तरीके से नेक्स्ट पेज हमारा लोडिंग होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे इस तरीके का ऑप्शन आएगा, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपने aadhar card की संख्या लिख लेनी है। तो फ्रेंड्स पहले मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। लिखने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामने देख सकते हैं कि ब्लू टिक आ चुका है। इसका मतलब है कि हमारे aadhaar card संख्या को जो है एक्सेप्ट कर लिया है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो कैप्चा दिखा रहा है, इस कैप्चे को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। फिल करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे प्रोसीड टू वेरीफाई का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे aadhar card में जो mobile number लगा है वो यहाँ पे शो कर रहा है, लास्ट में 620 है। तो फ्रेंड्स ये सिक्योरिटी की वजह से यहाँ पे पूरा नंबर नहीं दिखाता है। तो फ्रेंड्स आपको लास्ट के नंबर से पता कर लेना है कि हमारे इस aadhar card में कौन सा mobile number लगा है। और फ्रेंड्स अगर आपके aadhar card में mobile number नहीं लगा है तो यहाँ पे कोई संख्या नहीं शो होगी, आप अभी स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो बस फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।